देश भर की अदालतों में लंबित मामलों की संख्या में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। अब हाल ही में संसद में भी ये मुद्दा उठा, जहां शीतकालीन सत्र के दौरान कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने लोकसभा में बताया कि देश की अदालतों में फिलहाल पाँच करोड़ से ज्यादा मामले लंबित पड़े हैं। सिर्फ supreme court में ही लंबित मामलों की संख्या अस्सी हजार है। संसद में एक सवाल के जवाब में मेघवाल ने बताया कि 1 दिसंबर तक अदालतों में पाँच करोड़ आठ लाख पिचासी हजार आठ सौ छप्पन मामले लंबित हैं। इनमें से इकसठ लाख से ज्यादा मामले उच्च न्यायालयों के स्तर पर हैं। वहीं जिला और अधीनस्थ अदालतों में लंबित मामलों की संख्या चार दशमलव छियालीस करोड़ से ज्यादा है। इससे पहले कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने मानसून सत्र के दौरान भी एक सवाल के जवाब में लंबित मामलों की संख्या बताई थी। इसमें उन्होंने लंबित मामलों की संख्या पाँच दशमलव दो करोड़ बताते हुए कहा था कि इंटीग्रेटेड केस मैनेजमेंट सिस्टम से प्राप्त आंकड़ों के मुताबिक एक जुलाई तक supreme court में उनहत्तर दशमलव सात सौ छियासी मामले लंबित हैं। नेशनल जुडिशियल डेटा ग्रिड पर मौजूद जानकारी के मुताबिक 14 जुलाई तक हाईकोर्ट में छह करोड़ बासठ हजार नौ सौ छप्पन और जिला और अधीनस्थ अदालतों में चार करोड़ इकतालीस लाख पैंतीस हजार तीन सौ सत्तावन मामले लंबित हैं। वहीं संसद के शीतकालीन सत्र में लंबित मामलों की बात की जाए तो ये संख्या करीब छह करोड़ बताई जा रही है। जाहिर है लंबित मामलों में लगातार इजाफा होता जा रहा है। वहीं पिछले सत्र के दौरान supreme court में जहां लंबित मामलों की संख्या सत्तर हजार के आसपास बताई गई थी, अब इसमें इजाफा हो गया है और ये संख्या अस्सी हजार पहुंच चुकी है। अदालतों में जजों की कमी लंबित मामलों की बढ़ती संख्या में एक बड़ी वजह है। इस पर सरकार द्वारा दिए जवाब के अनुसार भारतीय न्यायालयों में जजों की कुल स्वीकृत संख्या छब्बीस हजार पाँच सौ अड़सठ जजों की है, जिसमें से supreme court में जजों की स्वीकृत संख्या चौंतीस तो वहीं हाई कोर्ट में जजों की स्वीकृत संख्या एक हजार एक सौ चौदह है। इसके अलावा जिला एवं अधीनस्थ अदालतों में जजों की स्वीकृत संख्या पच्चीस हजार चार सौ बीस है। हालांकि कुल जजों की संख्या में से 324 पद अभी खाली हैं और उन पर जजों की नियुक्ति नहीं हुई है। वहीं राष्ट्रीय न्यायिक डेटा ग्रिड यानी एनयूडीजी के आंकड़ों पर नजर डालें तो इस रिपोर्ट के अनुसार supreme court में फिलहाल अस्सी हजार तीन सौ चौवालीस मामले लंबित हैं, जिनमें से अठहत्तर प्रतिशत मामले दीवानी यानी सिविल हैं तो वहीं बाईस प्रतिशत मामले आपराधिक। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि उच्चतम न्यायालय में लंबित मामलों में चार हजार से ज्यादा मामले ऐसे हैं जो एक दशक से ज्यादा समय से लंबित पड़े हैं। इन आंकड़ों पर गौर करें तो सैंतीस हजार सात सौ सतहत्तर ऐसे मामले हैं जिनका निपटारा इस साल की शुरुआत से पहले ही कर लिया गया था। वहीं लंबित मामलों में बासठ हजार आठ सौ उनसठ मामले सिविल हैं, जिनमें से सत्रह हजार आठ सौ सत्तानवे मामले एक साल पहले ही supreme court पहुंचे हैं। इसके अलावा सत्रह हजार चार सौ मामले आपराधिक हैं, जिनमें से 7,222 केस एक साल से भी कम समय supreme court के पास पहुँचे हैं। राज्यसभा में विधि द्वारा दिए गए जवाब के अनुसार भारत में प्रति 10 लाख जनसंख्या पर 21 जज हैं। ऐसे में जजों की कमी लंबित मामलों का एक बड़ा कारण बनकर सामने आती है। आपको बता दें कि भारत में न्यायाधीश जनसंख्या अनुपात भी दूसरे देशों की तुलना में काफी कम है। ऐसे में अदालत में लंबित मामलों की संख्या को देखते हुए अधिक न्यायाधीशों की जरूरत है। इसके अलावा सर्वोच्च न्यायालय यानी supreme court के न्यायाधीशों को आधिकारिक एवं गैर आधिकारिक समारोह जैसे सम्मेलन, सेमिनार, उद्घाटन आदि में भी जाना पड़ता है, जिसमें उनका बहुत ज्यादा समय बर्बाद हो जाता है और उसका असर मामलों की सुनवाई पर भी पड़ता है। लंबित मामलों के बढ़ने के कारण जजों की कमी के अलावा देश की अदालतों में चल रहे केसों के लंबित होने का एक बड़ा कारण अदालत के कर्मचारियों और court के इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी, साक्ष्यों का न जुटाया जाना, जाँच एजेंसियों के गवाहों के और वादियों जैसे हितधारकों के सहयोग में कमी भी शामिल है। मामलों के निपटारे में देरी की एक वजह अलग-अलग तरह के मामलों के निपटान के लिए संबंधित अदालतों की तरफ से निर्धारित समय सीमा की कमी, जिसमें बार-बार सुनवाई को टाला जाना और सुनवाई के लिए मामलों की निगरानी, लंबित मामलों को ट्रैक करने की व्यवस्था की कमी भी किसी भी केस के परिणाम तक पहुँचने में बहुत समय लगा देती है। वहीं देश की सरकार के अनुसार अदालतों में मामले के निपटाने के लिए पुलिस, वकील, जाँच एजेंसियों और गवाह किसी भी मामले में अहम किरदार निभाते हैं। लेकिन इन्हीं लोगों द्वारा यदि कई कार्यों में देरी की जाती है जो परिणामों तक पहुँचने में समय लगा देती है। वर्तमान में अदालतों में वकीलों की गैरहाजिरी की वजह से भी मामलों की सुनवाई नहीं हो पाती। कानून मंत्री के अनुसार अदालतों में लंबित मामलों का निपटारा न्यायपालिका के अधिकार क्षेत्र में है। अदालतों में मामलों के निपटारे में सरकार की कोई प्रत्यक्ष भूमिका नहीं है। विश्वसनीय सूत्रों के अनुसार इन चुनौतियों का सामना करने के लिए कई समाधान पेश किए गए हैं। सबसे पहले अदालतों की संख्या बढ़ाना जरूरी है। ज्यादा जजों की नियुक्ति करना भी एक तरीका है। संरचनात्मक संशोधन और नए सिस्टम की जरूरत है। इसके अलावा कई अदालतों में अभी भी आधुनिकीकरण और डिजिटाइजेशन की कमी है, जिसमें काम की रफ्तार भी काफी धीमी चल रही है। एक अखबार में दी गई जानकारी की माने तो कई बार जजों को पूर्व सूचना के बावजूद वो court में नहीं बैठते हैं, जिसका नतीजा होता है कि पूरे बोर्ड को छुट्टी दे दी जाती है। ऐसे में वकीलों और वादियों सहित शामिल सभी पक्षों के लिए समय का बड़ा नुकसान होता है। वहीं court में रिक्तियों को लंबे समय से नहीं भरा गया है। इसके अलावा देश भर में कानूनी शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार की भी जरूरत है। court में कामकाज को बुनियादी ढांचा प्रदान करना और गुणवत्तापूर्ण बनाना भी एक अहम जरूरत है। इस विषय में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएँ। फिलहाल इस रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.